अब इसको लेके चलते हैं किसी रियल टाइम एग्जाम्पल से। मज़ा नहीं आया ना इसके अंदर? नहीं, मुझे लग रहा है तुम लोगों को मज़ा नहीं आया ना। So hello guys, welcome back to Traidev. So यार आज हम सीखेंगे advance JavaScript concepts of ECMAScript six, E S six कह सकते हैं आप। ओके, सो यहाँ क्या है यार, देखो मैंने एक index dot H T M L file create करी है, ज़्यादा टाइम मैं नहीं ले रहा। एंड यहाँ पे मैंने एक लाइव सर्वर, सर्वर का एक्सटेंशन यूज़ किया है। I think all you guys know that, but अगर नहीं पता तो यहाँ पे आप लाइव सर्वर इंस्टॉल कर सकते हैं एंड यहाँ से आप इसको open with live server run कर सकते हैं। ओके, तो हमें स्टार्ट करना है import and export से। So guys, what is import and export first? आप अपने व्हाट इज बाय नेम अगर हम इसको समझें कि हमें कुछ import करना है, कुछ export करना है। ओके, तो जैसे हम अगर अपनी एप्लीकेशन को अगर मॉड्यूल वाइज बनाना चाहते हैं या फिर कंपोनेंट बेस हम एप्लीकेशन जब यूज़ करते हैं तो हमारा import and export काफ़ी अच्छा वर्क करता है हमारी एप्लीकेशन के अंदर। सपोज आप एक एप्लीकेशन बिल्ड कर रहे हैं जिसके अंदर आपको एक फंक्शन को through out the application use करना है, जैसे कोई ऐड करने का फंक्शन है या डेट टाइम कन्वर्टर है, तो आप उस फंक्शन को बार बार नहीं लिखोगे, राइट? तो आप उस फंक्शन को किसी ऐसी फाइल के अंदर रखोगे जहाँ से आप उस फंक्शन को import कर सको, यूज़ कर सको आप किसी भी फाइल के अंदर, ठीक है। तो वही import and export का मतलब है, ये आपके एप्लीकेशन को कंपोनेंट वाइज बनाता है प्लस मॉड्यूलर बनाता है एंड आप उस लाइब्रेरी को कहीं भी यूज़ भी कर सकते हैं। टेस्ट करता है कैसे काम करता है ये। तो सबसे पहले तो मेन डॉट जे एस है हमारी, इसमें हम import करते हैं किसी को। जस्ट अ सेकेंड ना। हेलो, यस, हेलो, हेलो, आगे टको। ओके, सो राइट, सो यहाँ पे मेन डॉट जे एस है। अब यहाँ पे मैं एक फाइल बनाता हूँ यूटिलिटी डॉट जे एस, ठीक है। बहुत ही बेसिक एग्जांपल लेते हैं। मैंने यहाँ पे export लिखा, ओके, कॉन्स्ट, एंड यहाँ पे मैं एरो फंक्शन यूज़ करूँगा। ट्रेडिशनल फंक्शन भी आप यूज़ कर सकते थे, ठीक है। एंड ए प्लस बी। अब यहाँ पे आप ये मैंने ऐड का फंक्शन बनाया सिंपल, मान जाओ, हाँ, A comma B, parameterized arrow function है, ये देखेंगे अभी, परेशान मत हो, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे इसको import करना है, सिंपल import, देन यहाँ पे मुझे एक एरे का स्ट्रक्चर लिखना है, सॉरी कर्ली ब्रेसेस, एंड यहाँ पे ऐड। ओके, अब ये ऐड हमारा import कहाँ से होगा, उसके लिए हमें फ्रॉम लेना है, सिंगल कोट, एंड यहाँ पे हमें देना है यूटिलिटी डॉट जे एस, ये ऑटोमेटिक कंप्लीट कर देगा वी एस कोड, राइट, वरना आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो। सो आप देख सकते हो मैंने यहाँ से ऐड import कर लिया है। ये बोल रहा है can not use import statement outside a module. अब ये क्यों बोल रहा है ऐसा? बिकॉज हमें यहाँ पे इसको एज अ मॉड्यूल import करना है, क्योंकि यार देखो रिएक्ट जेएस वगैरह में तो ये ऑटोमेटिक import हो जाएगा, ठीक है, वहाँ ऐसा कोई चक्कर नहीं है। बट अगर, अगर आपको मैनुअली इसको यूज़ करना है, ट्रेडिशनल वे में यूज़ करना है, तो आप ऐसे index dot H T M L के अंदर मॉड्यूल आपको इसमें लिखना पड़ेगा। अब देखो एरर चला गया। अब यूटिलिटी के अंदर हमारा ऐड फंक्शन है, अब हम इसको import करना है, तो कॉन्स्ट ए इक्वल टू कुछ भी नाम दे दो, ज़रूरी नहीं है वही नाम देना है, हंड्रेड टू थाउजेंड। ओके, अब मुझे इस ऐड फंक्शन को यूज़ करना है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं पास कर दूँ एक्स कॉमा वाई, प्रिंट करता हूँ तो आप देख सकते हो टू वन डबल ज़ीरो यहाँ टोटल आ गया। ऐसे ही आप इसमें और फंक्शन ही बना सकते हो, जैसे मैंने ऐड के साथ साथ एक फंक्शन और बना लिया यहाँ पे, डेट टाइम रिटर्न करने के लिए, हेलो रिटर्न करने के लिए, कुछ भी आप कर सकते हो, ठीक है। जैसे मुझे इसमें वेलकम मैसेज प्रिंट करना है तो मैं वेलकम मैसेज, ये मैंने फंक्शन का नाम रखा एंड यहाँ पे मैसेज ले लिया कंसोल डॉट लॉग। ये सब एडवांस चीज़ें हैं, अभी एरो फंक्शन इसके बाद ही आएगा तो सब समझाऊंगा कैसे ये काम कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे अब इसको भी import करना है, welcome message automatic auto complete होता है, वी एस कोड यूज़ करो, सबसे बेस्ट चीज़। अब यहाँ पे मुझे केवल वेलकम कंसोल डॉट लॉग भी नहीं करना क्योंकि हम वहाँ पे डायरेक्ट कर रहे हैं, तो मुझे केवल वेलकम मैसेज को कॉल करना है एंड यहाँ पे मुझे एक इनपुट देना है जैसे है राजेश। ओके, सो आप देख सकते हो हेलो राजेश यहाँ पे प्रिंट हो गया विद द सिंगल लाइन। आपने ईजीली ये फंक्शन यूज़ करा। अब आप इस वेलकम मैसेज को किसी भी फाइल में, जैसे मुझे एक फाइल और बनानी है यहाँ पे हेलो डॉट जे एस मैंने फाइल बनाई और वहाँ पे जाके इसको import कर लिया, एज इट इज़ वर्क करेगा। So this is the power of import export of JavaScript. Okay, तो ये था हमारा पहला एग्जाम्पल, बहुत ही बेसिक था, but this is the way you can create your code, create your application. Okay, so अब नेक्स्ट चैप्टर में मूव करते हैं which is arrow function. Okay.